Hi everyone, welcome back to our jaysu kitchen. तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ kheer की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी। इसे एक परफेक्ट नाप के साथ जब बनाएंगे तो इसके सामने अच्छी अच्छी मिठाई भी फेल हो जाएगी, कोई भी sweet recipe इसके सामने फेल हो जाएगी। तो आपको इसे बनाना है बिल्कुल परफेक्ट नाप के साथ। तो आज मैं वही नाप आपको बताने जा रही हूँ। डेढ़ किलो दूध मैंने उबलने के लिए चढ़ा दिया है। यहाँ मैं डेढ़ मुट्ठी चावल लूँगी, एक खुली मुट्ठी और एक बंद मुट्ठी। तो ये परफेक्ट नाप होता है, एक किलो दूध में आप एक मुट्ठी ही चावल डालें। तो ये इसे मैं अच्छे से वाश करके चावल को डाल रही हूँ। यहाँ मैं kheer वाला चावल गोविंद भोग का यूज़ कर रही हूँ। आप kheer की कोई और भी चावल कतरनी वगैरह का यूज़ कर सकते हैं, पर गोविंद भोग की kheer बहुत अच्छी बनती है, तो मैं गोविंद भोग में ही बना रही हूँ इसे। जब आपका आधा kheer पक जाए तब इसमें आप ड्राई फ्रूट्स डालें। ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ किशमिश सबसे पहले डाल रही हूँ। तो किशमिश को आपको कभी भी पीस के नहीं डालना है। अगर आप किशमिश को पीस के डालेंगे तो आपकी दूध फट सकती है, इसलिए आप किशमिश को हमेशा ही खड़े ही डालें। अब ये देखिए, मैंने यहाँ छः सात काजू ले लिया है और सात आठ बादाम ले लिया है। सात आठ बादाम और काजू को मैं अच्छे से कूट कर डालूँगी। आप चाहे तो इसे बारीक पीस भी सकते हैं, मिक्सी में पीस कर आप इसे डाल सकते हैं। इसे डालने से आपकी kheer गाढ़ी भी होगी और kheer का जो रस होगा उसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। तो इस तरीके से आप इसे डाल दें। इसे डालकर भी अब kheer को पकाना है। जब kheer पूरी तरह से पक जाए तभी इसमें हम चीनी डालेंगे, लेकिन उससे पहले kheer को बहुत ही अच्छे से पकाना है, क्योंकि kheer अगर कम पकेगी तो स्वाद कम आएगा। तो दोस्तों, उससे पहले अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब कर लेना। अब आगे चलते हैं। अब मैं यहाँ इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी उतना ही डालें जितना आपने चावल लिया है। ये चीनी की परफेक्ट माप होती है। आप चावल से ज़्यादा चीनी डालेंगे तो kheer बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा हमें मीठी भी नहीं चाहिए और फीकी kheer भी नहीं चाहिए। देखिए यहाँ मैं एक चम्मच इसमें इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। ये छोटी इलायची का पाउडर है। इसे डालने से kheer की खुशबू बहुत बढ़ जाती है। स्वाद तो आता ही है, साथ में खुशबूदार भी हो जाता है, तो kheer बहुत ही अच्छी बनती है। अब मैं इसे मैं जब ये हमारा kheer पक जाए तो इसे मैं मैसर की सहायता से इसे मैश करूँगी। इसे मैश करने से kheer गाढ़ी भी हो जाती है और इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो आप kheer बनाने के बाद एक बार मैश ज़रूर करें। तो ये देखिए हमारी परफेक्ट kheer बनके तैयार हो चुकी है। अच्छी खासी गाढ़ी भी है और स्वादिष्ट तो स्वाद तो इसकी ऐसी है कि इसके सामने कोई भी मिठाई फेल। तो आप इस तरीके से एक बार अपने घर में kheer बनाएं और सबको बना के खिलाएं। आपको बार बार लोग इस kheer की डिमांड करेंगे। और छोटे बच्चे तो खास करके इसे बहुत चाव से खाते हैं। तो इसे मैं गार्निशिंग के लिए छोटे छोटे टुकड़ों में बादाम और काजू को काट ली हूँ। छोटे छोटे टुकड़ों में पहले मैंने बादाम डाल दिया है और फिर काजू डाल दिया है। अब मैं इसे डेट्स से सजाऊँगी और अगर आप चाहें तो और भी ड्राई फ्रूट्स यूज कर सकते हैं। Thank you.